बेद के तीन कांड हैं और एक लाख मंत्र हैं और इन एक लाख मंत्रों में कर्म कांड के इसमें असी हजार मंत्र हैं उपासना कांड केस में 16,000 मंत्र हैं, जो ग्रहस्तियों के लिए हैं, बेद में, बेद में उपासना के 16,000 मंत्र हैं, जो हम सब ग्रहस्तियों के लिए हैं, उसमें हम सब ग्रहस्तियों को रूल बताए गए हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे उपासना करन जब सॉरे हैं और ग्रष्ट के बाद मान प्रस्ट में जाना चाहिए राध्र राध्र बोलना पड़े का जाना चाहिए एक नहीं बान प्रस्त में जाना चाहिए चोथे पन जाईये नरपकान जब बच्चे बड़े हो जाएं बाल सपेद हो जाएं पाम जब आप दे दें आखों से कम दिखने लगे तो चतुरत बस्ता समझ लेनी चाहिए सारी जिम्मेदारियों से पल्ला जाड़ कर एक संकल्प ले लेना चाहिए क्या? मोहि आन मेलो गन स्याम बहुत दिन बीत गए मोहि आन मेलो गन स्याम बहुत दिन बीत गए मत बजाओ ये भाव रखो कब बच्चों की साधी हो जाने के बाद अब हमारे माता बहन और बुजरक हो जाने महराज बहु आ गई है एक बेटे का मूँ और देख जाए उसके का चलो हो गई आगे बेटा भी हो गया अब जाब निकलो महराज अबी तो बोलना भी नहीं सेखा एक बार दादी सुननू दादा सुननू पिर चलेंगे बच्चे न दादा दादा दादी दादी कहना शुरू किया अब चलो अरे महराज थोड़े दिन और रुख जाए का करेगी महराज बहाँ देख जाओ या को अब नहीं को और रहेगो बस दस साल गोए गोए ग्यारे सालों रहे गई है जाट ब्या करके जब करनों का है भजन ही करेंगी महराज कर चोड़े महराज आप लोग जितने लोग बैठें करपा करके बताओ इमान दाई से चूटा नातियों के भी विवा हो गए होंगे एक आद के इमान दाई से चोट बैरा के आ रहा है छोड़ें ऐसे इमान में आ रही है आच आप लोग बताओ ए माताओ ए माताजी नाति की बहु आई कि नहीं अभी किसकी नाति की बहु आ गई है हाथ उठाओ माताजी आपकी नाति की बहु आ गई सच बताओ क्या अभी भी घड़ छोड़ने का मन करता है किसी का नहीं करेगा ये कोई मैं इन से पूछ रहा हूँ ये इसलिए जिससे प्रैक्टिकल हो सके युबाओं को ये बास समझ में आ सके आज हम जो ये सोच रहे हैं कि जब उड़े होएंगे तो भजन कर लेंगे I'm sorry नहीं कर पाओगे एक और बास समझ लें कम रहते चोटे रहते हैं तो मोह माया कम होती है और जैसे जैसे अप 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 ग्रो अप होता चला जाता है ना सिर्फ आयू बढ़ती है बलकि लोभ, मोह, माया, लालच, काम सब धीरे-धीरे बढ़ जाता है और हद पार कर जाता है मैंने देखा है ठाकुर जी करपा से अब आयू हो ली हमारी और आयू से ज़ादा experience हो ली हमारा इतने लोगों को देखा आप समझ लीजिए जितना जल्दी ठाकुर जी के चरणों में लग जाओ ये नियम है बेटा बेटी का विवा हो जाए तुमारी जिम्मेदारी खतम, उनकी जिम्मेदारी शुरू उसके बाद तुमारी एक जिम्मेदारी वस्ती है तुमारी आत्म कल्यान की इसमें किसी का कोई नुकसान नहीं है रही बात, जो स्वाद लेते लेते 40 साल, 50 साल से पेट नहीं वरा वो और 10 साल ले लोगे तो बढ़ जाएगा जिन गाडियों में चलते चलते 40-50 साल होए उनमें पेट नहीं वराबो 10 साल में और बढ़ जाएगा जिन सुक्सुविदाओं को भोगते भोगते हम लोग इतना उमर बिता दिये अभी भी और चाहिए और चाहिए लालच बढ़ रहा है बटी में आग सुलग रही है सांत होगी? नहीं क्या करें? अब एक ही अगन जलाओ, कृष्ण बिरहे की अगन जलाओ और सारी अगनियों को सांत कर दो, सारी इच्छाओं को समाप्त कर दो, इच्छाओं का दमन कर डालो और कहो अब कुछ और नहीं, सिर्क तू चाहिए, सिर्क तू चाहिए, सिर्क तू चाहिए इक उमर में गड़ छोड के बन में चले जाने कोया प्रश्त कहते हैं जो कि याल आज कल संबब नहीं है इतने बन में जाएंगे तो वहां उतनी साधिना तो हमारी है नहीं तो क्या करें घर में ही रहकर घर को ही बन बना लेणा चाहिए बन में मसालेदार सबजी नहीं मिलेगी बन में बनी बनाई रोटी नहीं मिलेगी बन में सोने के लिए बिस्तर नहीं मिलेगा बन में सुकसुवदाय नहीं मिलेंगी तो गर में रहते हुए ही उन सभी सुकसुवदाओं का परित्याग करो एक मतलब का गद्दा रख लो गद्दा ले लो जमीन पर सोना प्रारम कर दो बिस्तर गद्दा बड़ा चोड़ा से होते बैड डबल बैड उसको छोड़ दो और ना छोड़ सको वो भी तखत है उस पर आराम दे गद्दा मत बिछाओ अगर सरीर को आराम देते रहे तो ये तुम्हें भगवान में नहीं लगने देगा निश्यत एक उपाए करो इस उमर में पचास पचपन के बाद अपने रूम में जमीन पे ही एक बिस्तर भी चालना छोटा सा और सड़ दी हो तो थोड़ा सा और उसे बचने का उपाए जिससे बच सको सिर्फ उतनी विवस्ता और जैसा बहू बेटा बना के दे दें खालो अगर न दे तो अपने आप स्वैम से कोई मसालेदार सबजी नहों कोई विवस्ता ऐसी नहों जिसके लिए जीवतर से फिर क्या करें वो लहात में माला जोली लेकर सुबह तुरंत इशनान करके ठाकुर जी के सामने पूरे दिन में जितना अधिक समय बैठ सको बैठो उसके बाद देखिए अगर आप इस मार को अपनाते हैं मैं दावे से कहता हूँ मेरे भाई बेन यकीन मानियेगा मनजिल मिलेगी आयू समाप्ती से पहले समाप्ती से पहले मनजिल मिलेगी but first you devote yourself then you see he will come to you it's compulsory he will come to you but if you obey my every words